नमस्कार ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ gvarfali aloo ki sabji। अब आपने ये कई बार बनाई होगी, पर मैं मानती हूँ कि आपने ऐसे नहीं बनाई होगी। ये इतनी स्वाद वाली लगती है ना, सच बता रही हूँ। इसके लिए 300 ग्राम जितना हो सके ना छोटे-छोटे आलू लेना कच्चे, और इसका छिलका निकाल कर इसे पानी में ही रख देना। और 300 ग्राम gvarfali को भी अच्छे से साफ़ करके छोटे-छोटे टुकड़ों में काट कर पानी से वॉश कर लेना। इसे ये जो सब्जी है इसे हम कुकर में बनाएंगे। तो मैंने कुकर में 2 चम्मच तेल डाल दिया। जैसे तेल गर्म हो जाए तो 4 से 5 लहसुन की कलियों को बारीक काट कर, 2 हरी मिर्ची कटी हुई मोटे टुकड़ों में, चौथाई चम्मच जीरा और ये कच्चे आलू छोटे-छोटे होंगे ना तो दिखने में भी बढ़िया लगते हैं और काफ़ी अच्छे लगते हैं। इसे 2 से 3 मिनट तक अच्छे से भूनना है लहसुन हरी मिर्ची के साथ। और उसके बाद स्वाद के अनुसार नमक, आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर और आधी छोटी चम्मच धनिया पाउडर। फिर भी नमक और मसाले आपके ऊपर है। मसालों के साथ भी आलू को लगभग 1 से 2 मिनट के लिए अच्छे से भूनना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं 1 से 2 मिनट हो चुके हैं। तो अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ ये gvarfali। ज़्यादा बड़ी भी gvarfali आपको नहीं काटनी और ज़्यादा छोटी भी नहीं, बस इस तरह से काटना। और आलू के साथ इसे भी आपको 1 से 2 मिनट के लिए अच्छे से भूनना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से मैंने भून लिया। और अब आती है पानी डालने की बारी। तो ज़्यादा पानी नहीं डालना है, बस आधा कप जितना पानी डालें। बस अच्छे से एक बार मिला लें और कुकर का ढक्कन देते हुए इसे 2 से 3 विसल यानी कि 2 से 3 सीटी आने तक पकाएं। जैसे ही पक जाए गैस को बंद कर लेना, प्रेशर निकलने देना और उसके बाद ही ढक्कन को खोलना। बहुत ही बढ़िया सी सब्जी बनकर तैयार है। ये छोटे-छोटे आलू जितने दिखने में बढ़िया लग रहे हैं उतने gvarfali के साथ बहुत स्वाद वाले लगते हैं। अब ये सब्जी आप इसे ऐसे ही खाएं या फिर गर्मा-गर्म रोटी के साथ खाएं, या चावल के आटे की रोटी, या फिर बाजरे के आटे की रोटी, या तो फिर चावल के साथ। ये बहुत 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 ही बढ़िया लगती है। हेल्दी भी है, टेस्टी भी है। अब कोई बहाना नहीं चलेगा कि आप gvarfali नहीं खाते। बच्चे हो या बड़े, सभी इसे खाना पसंद करेंगे। तो ट्राई करना और यहाँ तक आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.